नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Harshit Choubey और आज हम बात करेंगे SMP और ITT के बीच जो नेक्स्ट टीएनपीएल का मैच खेला जाएगा उसके बारे में। पूरा प्लेइंग इलेवन डिस्कस करेंगे, dream11 का एनालिसिस करेंगे, dream11 की टीम भी देखेंगे और अगर वीडियो के लास्ट तक रुकते हो तो मैं आपको कुछ ग्रैंड लीग की टीम्स भी बताऊंगा, साथ ही साथ हम स्मॉल लीग की टीम भी देखेंगे। तो जो भी दो, जो भी दोस्त मेरा पहली बार वीडियो देख रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकता है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहे और मैं और बेहतर करने की कोशिश करूँ। लास्ट मैच के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। लास्ट जो मैच था वो हमने टीएनपीएल का कवर किया था और टीएनपीएल के मैच में भाई एक तरफा आग लगाई थी, एक तरफा क्लीन स्वीप किया था, क्योंकि कृष्णा भी हमारी टीम में थे और साथ ही साथ बाकी जो प्लेयर्स थे वो भी हमने काफ़ी सही अपनी टीम में लेके रखे थे। तो लगातार टीएनपीएल की टीम काफ़ी अच्छी जा रही है। लेकिन जो फाइनल टीम होती है, जो भी टॉस के बाद कोई भी अपडेट होता है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड होता है। लेकिन मैंने लास्ट मैच का आपको बता तो दिया कि लास्ट मैच में बढ़िया विनिंग्स हुई है। क्या सच में विनिंग्स हुई है? जी हाँ बिल्कुल, लास्ट मैच में अच्छी विनिंग्स हुई है। लेकिन किसकी विनिंग्स हुई है भाई जो टेलीग्राम पे कनेक्टेड है? तो अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल पर नहीं आए तो आप टेलीग्राम चैनल पे आ सकते हैं। CricBrain नाम से टेलीग्राम चैनल है और अगर आप सर्च करेंगे यूट्यूब टेलीग्राम पे जाके इसी लेटर में सर्च करना CricBrain एक साथ लिखना तो आपको चैनल मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी कमेंट सेक्शन में से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। फर्स्ट कमेंट आपको मिलेगा CricBrain Telegram नाम से, ब्लू कलर की लिंक है, उस पर टैप करोगे तो भी आप सीधा टेलीग्राम पे पहुंच सकते हो। सबसे ईजी मेथड है कमेंट सेक्शन से पहुंचना। तो सबसे पहला जो कमेंट होता है वो मैं पिन कर देता हूं, आप उसमें जाके या कोई भी शिकायत हो या कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट सेक्शन में वैसे भी जाते ही होंगे, तो वहाँ पर जाके आप इस लिंक पर टैप करोगे तो सीधा आप टेलीग्राम पे पहुंच सकते हो। काफ़ी सारे लोग ऑलरेडी कनेक्टेड है, अगर आपको कनेक्ट होना है तो भाई आप टेलीग्राम पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं। बाकी यूट्यूब पर भी अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि लगातार वीडियोस भी आपको प्रोवाइड हो रहे हैं और साथ ही साथ टीम्स तो आपको टेलीग्राम पे मिलती है, लेकिन वुमेन मैचेस भी मैं कवर कर रहा हूँ। वर्ल्ड कप क्वालिफायर के भी आने वाले कुछ मैचेस मैं कवर करूंगा और साथ ही साथ ये वाली सीरीज टीएनपीएल जो चल रहा है वो भी हम कवर करने वाले हैं। तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो लास्ट में आप लाइक भी कर सकते हैं। चलिए सीधा मैच के बारे में बात करेंगे। उसके पहले लास्ट मैच की आप विनिंग्स देख सकते हो। एस खान को कैप्टन किया था, शाहरुख खान बेस्ट चॉइस है, सब लगभग सभी लोगों ने कैप्टन किया था, कुछ लोगों ने सुंदर को कैप्टन किया था, सुंदर को वाइस कैप्टन किया था। बाकी आप देख सकते हैं ए कृष्णा भी हमारी टीम में थे, अभिषेक भी हमारी टीम में थे, तो बेहतरीन टीम रही है। लास्ट मैच में लगभग क्लीन स्वीप हुआ है। आज के मैच में भी कोशिश करेंगे बहुत ही बेहतर करने की। अगर आप इसी तरीके की फाइनल टीम चाहते हैं तो आप टेलीग्राम पे आ सकते हैं, बाकी नॉलेज आपको वीडियो से मिल ही जाएगा, तो आप अपनी टीम भी क्रिएट कर सकते हैं। अपनी टीम क्रिएट करोगे तो ज़्यादा बेहतर है। बाकी दोस्तों हम सीधा पिच रिपोर्ट से बात शुरू कर देते हैं। इंडियन सीमेंट कंपनी में मैच होगा तिरुनेलवेली में, जहां पे पिछले कुछ मैचेस खेले गए। यहाँ पे दोस्तों अगर हम स्कोर कार्ड देखें लास्ट थ्री मैचेस का, लास्ट मैच एलके के यहाँ पे आप देख सकते हो 208 बनाए, उसके पहले थोड़ा सा लो स्कोर ही हमें देखने को मिला है। सेकेंड इनिंग में अगर आप देखेंगे, सेकेंड इनिंग में कंपेरेटिवली स्कोर करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है और सेकेंड इनिंग में सेकेंड इनिंग्स में भी विकेट गिर रहे हैं, फर्स्ट इनिंग में भी आप देख सकते हैं विकेट्स गिरते हुए नजर आ रहे हैं और लास्ट के दो मैचेस में तो सेकंड इनिंग में टीम ऑल आउट हो गई है।
उसके पहले आप देख सकते हो फर्स्ट इनिंग में भी विकेट्स गिरे हैं। तो विकेट्स गिरने से क्या मतलब है, विकेट्स गिरने से हमें क्या समझ आता है? विकेट्स गिरने से हमें ये समझ आ रहा है कि बॉलर्स की इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा है। और अगर आपने पूरा टीएनपीएल ऑब्जर्व किया है तो हम भी अपनी टीम में बॉलर्स को प्रेफरेंस देते हैं और साथ ही यहाँ पे बॉलर्स अच्छा करते हुए भी नजर आते हैं। बैट्समैन आपको लेने हैं, तीन बैट्समैन अगर आप किसी और ऐप में खेलते हैं तो तीन बैट्समैन तो आपको लेने ही हैं, लेकिन ऑलराउंडर और बॉलर्स में से आप थोड़े से ज़्यादा ऑलराउंडर्स और बॉलर बॉलर्स ट्राई करें। बाकी लास्ट थ्री मैचेस देख सकते हो, पेसर्स ने तेरह विकेट निकाले हैं, स्पिनर्स ने चौबीस विकेट निकाले हैं। इस पिच पे स्पिनर्स ने बहुत बेहतर किया, बहुत बेहतर किया है। तो आज के मैच में जो भी डिफरेंट स्पिनर्स होने वाले हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, और कुछ सीक्रेट स्पिनर्स हैं जिनको हम अपनी टीम में रखने वाले हैं जो हमारी विनिंग की वजह बनेंगे। बाकी पिच रिपोर्ट दोस्तों अगर देखें तो फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 157 है। सपोर्टिंग स्पिनर्स है, बैट बैटर्स को भी थोड़ी बहुत हेल्प रहेगी, लेकिन स्पिनर्स को ज़्यादा सपोर्ट है। कुल मिला के स्पिन फ्रेंडली ज़्यादा पिच है। और बैटर्स अगर हम बात करें शुरुआत में अच्छे से खेलते हैं, शुरुआत में संभल के खेलते हैं, जैसे लास्ट मैच में आपने देखा तो बड़ा स्कोर भी बना सकते हैं। लेकिन दोनों ही टीम में हमें देखना होगा किसकी टीम की बैटिंग स्ट्रांग है, किसकी बॉलिंग स्ट्रांग है, उसके अकॉर्डिंग हम अपनी टीम क्रिएट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों पॉसिबल इलेवन के बारे में बात करें तो SMP की पॉसिबल इलेवन कुछ इस तरीके की रहने वाली है। यहाँ से मैं आपको बता देता हूँ डेथ बॉलर्स कौन है। डेथ बॉलर्स लास्ट मैच में अजय कृष्णा को एक ओवर डेथ में मिला था, साथ ही साथ गुरजपनीत सिंह डेथ में ओवर्स डालते हैं। ये दोनों बॉलर्स ही जनरली हमें डेथ में बॉलिंग करते हुए नजर आते हैं, तो इन पर थोड़ा सा फोकस बढ़ा लेना अगर फर्स्ट बॉलिंग आ जाती है SMP की। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और अब हम प्लेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं। सुरेश लोकेश्वर बढ़िया प्लेयर, एक मैच खेला है इस वेन्यू पे, 41 बनाए, ओवरऑल भी 25 का एवरेज है और दो मैचेस टोटल खेले, एक मैच में बत्तीस बनाए, एक मैच में 41 बनाए। तो आज के मैच में क्या करना है यार, स्मॉल लीग में ट्राई ना कर, हम नहीं कर पा रहे, नहीं कर पा रहे, करना तो चाह रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अगर आप दो विकेट कीपर ले लेते हैं, सामना वाला विकेट कीपर भी आपको रखना पड़ेगा, उनका फॉर्म भी अच्छा चल रहा है, तो फिर आप फंस जाएंगे। और मुझे लग रहा है आज लोकेश्वर थोड़ा सा जल्दी आउट होंगे, सामने वाली टीम के स्ट्राइक बॉलर इन्हें जल्दी ले जाएंगे। नेक्स्ट बात करें वॉशिंगटन सुंदर, लास्ट मैच में ओपनिंग आए, ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, ओवरऑल बैटिंग बहुत बेहतरीन है और बॉलिंग भी आप देखेंगे सत्ताईस विकेट निकालें, हर मैच में एवरेज पॉइंट आपको निकाल के दे रहे हैं। और बैटिंग में भी थोड़ा सा प्रमोशन हुआ है लास्ट के दो मैचेस में। लास्ट मैच में ओपनिंग आया, उसके पहले अगर हमने देखा था तो उसके पहले भी फर्स्ट डाउन या सेकेंड डाउन बैटिंग करने आए थे। तो सुंदर कैप्टन वाइस कैप्टन करना है तो आप बिल्कुल कर सकते हो, पूरे चार ओवर्स डालेंगे, टीम के कैप्टन भी हैं। निशांत के बारे में बात करें, तैंतीस का एवरेज, लास्ट मैच में बढ़िया पारी खेली, उसके पहले तीन चार मैचेस में फ्लॉप हुए थे, लेकिन लास्ट मैच से एक बार फिर फिर से फॉर्म में आ चुके हैं, आप बैटिंग सेक्शन से अपनी टीम में रख सकते हैं। जगदीशन कौशिक की बात करें, टूर्नामेंट की शुरुआत अच्छी हुई थी लेकिन उसके बाद ज़्यादा कुछ किया नहीं है। बॉलिंग भी ठीक है, लेकिन भाई बॉलिंग तो हम तब बोलेंगे ना कि ठीक है जब बॉलिंग का मौका मिलेगा। भाई बहुत ही कम बॉलिंग का मौका मिल रहा है, लास्ट मैच में जरूर एक आध ओवर डालने को मौका मिला लेकिन विकेट नहीं निकाल पाए।
बाकी बैटिंग खास नहीं चल रही है, बैटिंग खास नहीं चल रही है। ऑलराउंडर सेक्शन से हमारे पास चार पांच ऑलरेडी चॉइसेस हैं, तो फिर हम इनके साथ नहीं जा पा रहे हैं। नेक्स्ट बात करें लिंगेश के बारे में, चौदह मैचेस में नौ का एवरेज, पाँच विकेट, कुछ भी नहीं किया है और इस सीज़न भी ज़्यादा कुछ इंप्रेस किया नहीं है। बॉलिंग तो मिल भी नहीं रही, सिर्फ बैटिंग के भरोसे हम इनके साथ नहीं जाएंगे। नेक्स्ट बात करते हैं श्री अभिषेक। लास्ट मैच में बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे था, सेकंड इनिंग में बैटिंग आई थी, लेकिन भैया पता था जिस लेवल का ये प्लेयर है कुछ ना कुछ तो कर जाएगा। और लास्ट मैच में बहुत कुछ नहीं किया, लेकिन सत्ता सत्रह रन जो बनाए थे ना, उसी से इन्होंने ट्वेंटी सेवन या थर्टी के आसपास पॉइंट्स दिलाए थे। यही मार्जिन हमें विन कराने के लिए बहुत हेल्प कर गया, क्योंकि लोगों ने मुखिलेश को ट्राई किया था जिन्होंने पंद्रह सोलह पॉइंट दिलाए थे, इन्होंने सत्ताईस से तीस के बीच पॉइंट दिलाए थे और काफ़ी बढ़िया हमें विन करा दिया था। प्लेयर देख सकते हो, चवालीस का एवरेज, इकतीस विकेट, बॉलिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग नहीं मिल रही है और बैटिंग बेहतरीन है, लेकिन इतनी नीचे बैटिंग दोगे तो भाई प्लेयर क्या ही करेगा। तो यहाँ पे फर्स्ट बैट अगर इनकी टीम आती है, इनकी टीम की आती है तो फिर आप रख सकते हो। स्वप्निल सिंह के बारे में बात करें, छः मैचेस तीन विकेट निकालें, इक्कीस का एवरेज है, बढ़िया प्लेयर है। और एवरेज और विकेट्स मत देखो, इस सीज़न अच्छा कर रहे हैं, इस सीज़न अच्छा कर रहे हैं। बाकी एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है, इसी सीज़न शायद पहली बार खेलते हुए नजर आ रहे हैं, ज़्यादा कुछ स्टैट्स नहीं बोल रहे हैं, लेकिन प्लेयर अच्छा है, बैटिंग या बॉलिंग किसी ना किसी से कुछ ना कुछ कर जाता है, तो अपनी टीम में रख सकते हो। मुरुगन अश्विन की बात करें, फोर्टी नाइन विकेट्स लिए फोर्टी सेवन मैचेस में, लास्ट मैच में विकेटलेस रहे, तो आज के मैच में बुरी तरीके से इग्नोर होंगे। आपको अपनी टीम में रखना है तो फर्स्ट बॉल में रख सकते हो, बाकी सेकंड बॉल में भी रख ही सकते हो। आज के मैच में मुरुगन अश्विन के चांसेस थोड़े से ज़्यादा हैं। सरावनन के बारे में बात करें, आठ मैचेस आठ विकेट, अच्छा जा रहा था टूर्नामेंट, लास्ट मैच में विकेटलेस रहे और मैंने वीडियो के अंदर आपसे बोला भी था कि आज के मैच में भाई फेल होने के चांसेस हैं, इसलिए हमने इनको अपनी टीम में नहीं रखा। अगर आपको रखना है तो फर्स्ट बॉल में आप रख सकते हैं। गुरजपनीत सिंह के बारे में बात करें, टूर्नामेंट बहुत ही कमाल का जा रहा है, पंद्रह मैचेस में अठारह विकेट निकाले हैं। बाकी ये देख सकते हो यार, एक भी मैच फेल नहीं है, एक भी मैच फेल नहीं है, हर मैच में दो दो तीन तीन विकेट निकाले हैं और ज़्यादातर लोग कैप्टन वाइस कैप्टन भी अब कर दे रहे हैं। लेकिन आज के मैच में मुझे डर लग रहा है, या तो एक विकेट मिलेगा या तो कोई विकेट नहीं मिलेगा। आज मैं गुरजपनीत सिंह पे थोड़ा सा रिस्क लूंगा, risk in the in the sense team में तो रखेंगे लेकिन कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करेंगे, स्मॉल लीग में तो एटलीस्ट नहीं करेंगे, ग्रैंड लीग में एक आध टीम में अगर आप रख सकते हो, फर्स्ट बॉल अगर आती है तो। लेकिन गुरजपनीत सिंह के चांसेस आज मुझे थोड़े से कम लग रहे हैं। लगातार कोई प्लेयर ऊपर जाता है, हर मैच में विकेट निकालता है, तो एक ना एक मैच जरूर विकेटलेस रहता है, ये हम मोस्टली देखते हैं। आज के मैच में गुरजपनीत सिंह के कम विकेट्स होंगे, तो वाइस कैप्टन अगर सोच रहे हो तो करना हो तो कर दो, लेकिन फर्स्ट बॉल में करना हो तो फिर भी ठीक है, सेकंड बॉल में तो बिल्कुल मत करना। अजय कृष्णा दस मैचेस तेरह विकेट, बढ़िया बॉलर, और शुरुआत के दो मैचेस में अच्छे विकेट्स निकाले थे, लास्ट मैच में हमारी टीम में थे, कोई विकेट नहीं निकाला, लेकिन एक रन आउट कर दिया था, एक कैच पकड़ लिया था, तो कुछ पॉइंट्स हमें दिला दिए थे जो हमारी विनिंग्स में बहुत ज़्यादा हेल्प किए थे। चलिए, बाकी किसी प्लेयर को मौका नहीं मिल रहा है और अगर मौका मिलता है तो आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा, टेलीग्राम पे मैं बता दूंगा, इसलिए टेलीग्राम चैनल इंपॉर्टेंट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए, अब यहाँ पे दोस्तों हम बात करते हैं आईटीटी की पॉसिबल इलेवन के बारे में। कंपेरेटिवली मुझे आईटीटी थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आती है।
पॉसिबल इलेवन आप रीड कर सकते हैं। बैटिंग में भी अच्छा खासा दमखम है और बॉलिंग भी बढ़िया चल रही है इनकी टीम की। स्क्रीनशॉट I hope आपने ले लिया होगा। सीधा हम प्लेयर्स पे आ जाते हैं, प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं। तो शार रहेजा बाईस सोलह का एवरेज है और हर मैच आप देख सकते हो बाईस बीस तीस रन बना देना है। एक दो मैचेस में ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस रही है, बाकी मैचेस में उतना बेहतर नहीं किया है। तो आज के मैच में मोस्टली लोग तो जा रहे हैं रहेजा के साथ, लेकिन लोकेश्वर के साथ भी जाओगे तो उतनी ख़राब चॉइस नहीं है। एक्सपीरियंस बेस पे देखोगे तो ज़्यादा एक्सपीरियंस रहेजा का है, बाईस मैचेस खेले हैं। लोकेश्वर ने थोड़े से कम मैचेस खेले, लेकिन अभी तक दो मैचेस खेले, दोनों मैचेस में बढ़िया बैटिंग करते हुए नजर आए। तो जिसकी फर्स्ट बैट आ रही है आप उसको रख सकते हैं। हालांकि दोनों ही विकेट कीपर ओपनिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, दोनों दोनों ही ओपनिंग करते हुए नजर आ रहे हैं, तो दोनों को बैटिंग का मौका मिल जाएगा। लेकिन मेरे हिसाब से लोकेश्वर थोड़ी सी ज़्यादा बेहतर चॉइस है। तो तुषार रहेजा थोड़ी सी रिस्की शॉट खेलते हैं। सेफ जाना है तो रहेजा को रख लो, थोड़ा सा डिफरेंट करना है तो लोकेश्वर के साथ जा सकते हो। राधा कृष्णन बढ़िया फॉर्म चल रहा है, बत्तीस का एवरेज है, बहुत बेहतर एवरेज है, सीजन भी अच्छा जा रहा है। लास्ट दो मैचेस उतना बड़ा स्कोर नहीं किया है, आज के मैच में हो सकता है थोड़ा सा बड़ा स्कोर आपको करके दें। आर साई किशोर के बारे में बात करें, बावन मैचेस में तिहत्तर विकेट, सोलह का एवरेज और कुछ टाइम से बैटिंग में प्रमोशन भी लिया है और ऊपर बैटिंग करने आ रहे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से मौका, दोनों से कुछ ना कुछ कर जाते हैं। तो आज की टीम में अगर कैप्टन आपको करना है तो आर साई किशोर से बेस्ट चॉइस कोई नहीं है, आप कैप्टन कर सकते हैं। सुंदर को भी कर सकते हो, लेकिन सुंदर की बॉलिंग उतनी नहीं चल रही है, इस सीजन में बॉलिंग उतनी नहीं चली है। आर साई किशोर ने बॉलिंग बैट, बैटिंग दोनों से बढ़िया किया है। विजय शंकर की बात करें, सोलह मैचेस दस विकेट, बॉलिंग टीम दे नहीं रही है, शुरुआत में दे रही थी तो भी विकेट्स नहीं निकाले थे। और अगर टीएनपीएल के कैरियर की बात करें, नाम बड़े दर्शन छोटे भाई, इक्कीस का एवरेज है, केवल इक्कीस का एवरेज है। सारे मैचेस भी अगर आप उठा के देखोगे, एक मैच में तैंतालीस बनाए जिसमें हमारे वाइस कैप्टन थे, किसी ने इनको वाइस कैप्टन नहीं किया था, ठीक है। वो डीडी वाला मैच था, उसमें चक्रवर्ती को लोगों ने वाइस कैप्टन किया था। एक मैच में इकतीस बनाए और एक मैच में अट्ठाईस बनाए। इसके अलावा आप देखोगे ये वाले मैचेस तो पहले वाले हैं, आईपीएल वाले हैं, इस मैच से शुरुआत हुई थी टीएनपीएल की, तो एक भी फिफ्टी नहीं है, ये एक भी फिफ्टी नहीं है। ये टूर्नामेंट के शुरुआत में भी मैंने आपसे बोला था भाई विजय शंकर का नाम तो जरूर बड़ा है, लेकिन टीएनपीएल में रिकॉर्ड उतने तगड़े नहीं है। तो आज के मैच में हो सकता है अच्छा कर दें, इसलिए टीम में तो हम रखेंगे कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस आज स्मॉल लीग में मैं नहीं मान रहा हूँ। बॉलिंग नहीं कर रहे, बैटिंग भी उतनी बेहतर नहीं चल रही है, तो आप दूसरे प्लेयर्स के साथ जा सकते हैं जो आपको बॉलिंग भी करके दे। अनिरुद्ध की बात करें यार, इस प्लेयर ने इंप्रेस किया, बहुत इंप्रेस किया है। जब भी बैटिंग आती है कमाल कर जाते हैं, ताबड़तोड़ शॉट्स खेलते हैं, फिनिशर के रूप में टीम देख रही है। फर्स्ट बैट आती है तो आप रख लेना, सेकंड बैट में थोड़ा सा मुश्किल है कितनी क्या बैटिंग मिलेगी, और कई बार सब्सटीट्यूट में भी दे देते हैं तो फिर आप फंस जाएंगे। सेकंड बैट में मत रखना। विवेक की बात करें, बैटिंग सिर्फ मिल रही है और बैटिंग बहुत ज़्यादा नीचे है तो नहीं कर रहे ट्राई। चतुर्वेद को तो बैटिंग भी नहीं मिल रही है भाई। अजीत राम की बात करें, बेहतरीन प्लेयर, पैंतीस पैंतालीस मैचेस में चवालीस विकेट और लास्ट के तीन मैचेस विकेट लेस।
लास्ट मैच में एक विकेट निकाला है, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला है और उसके अलावा थोड़ा सा कम ही विकेट्स इनको मिल रहे हैं। तो आज के मैच में अजीत राम का सिलेक्शन परसेंटेज देखोगे बहुत कम है। आज मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप दो के आसपास विकेट ले जा सकते हैं। करुप्पू सेमी की बात करें, आठ मैचेस पाँच विकेट, कुछ भी नहीं किया है, टीम भी ज़्यादा प्रेफरेंस देती नहीं है। भुवनेश्वरन बढ़िया प्लेयर, छः मैचेस तेरह विकेट, सीजन बहुत ही बेहतरीन जा रहा है, सिर्फ एक मैच विकेटलेस रहा है। आज के मैच में फिर मैं उम्मीद कर रहा हूँ अगर फर्स्ट बॉल आ जाती है तो डेथ ओवर्स में विकेट्स ले जाएंगे। लास्ट मैच में भी आपने देखा डेथ ओवर्स में दो विकेट ले गए, लास्ट का ओवर इनको मिला था, दो विकेट उसके अंदर ले गए। तो भुवनेश्वरन भी वाइस कैप्टन अगर आपको करना है तो फर्स्ट बॉल में इनको कर सकते हो। बाकी सेफ जाओ थोड़ा सा <clears throat> सेफ इन द सेंस यार मौका प्लेयर प्लेयर बड़ा है, प्लेयर बड़ा है, सुंदर प्लेयर बड़ा है, तो वाइस कैप्टन आप सुंदर को ही रखें। चाहे फर्स्ट बॉलिंग आए तो भी मेरी प्रेफरेंस सुंदर होगी, क्योंकि सुंदर यार बैटिंग करके देंगे आपको, बॉलिंग में भी हो सकता है विकेट ले जाएं। त्रिलोक नाग लास्ट मैच में कमाल किया है, आप देख सकते हैं लास्ट मैच में हमारी टीम में भी थे, चौदह मैचेस में चौदह विकेट, दो विकेट ले गए लास्ट मैच में। आज के मैच में डेथ बॉलिंग करेंगे, फर्स्ट बॉल आती है तो आप अपनी टीम में रख सकते हैं। चलिए प्लेयर्स के बारे में दोस्तों बात कर ली और बाकी अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं जीएल कैप्टन के बारे में। जीएल में हमें कैसे कैप्टन वाइस कैप्टन करना है। सबसे पहले कॉमन जीएल कैप्टन आप रीड कर सकते हैं, जो भी मेरे दोस्त पहली बार आए उनको मैं बता देता हूँ कॉमन जीएल कैप्टन से मेरा मतलब क्या है। कॉमन जीएल कैप्टन से मेरा मतलब है जिनको मोस्टली लोग ट्राई कर रहे हैं, जिनका फॉर्म भी अच्छा चल रहा है, जो लास्ट मैच में अच्छा करके आ रहे हैं। तो साई किशोर पहला नाम है, साठ से सत्तर परसेंट के आसपास लोग कर रहे हैं और गलत नहीं कर रहे हैं भाई, मौका भी ज़्यादा है, प्लेयर भी अच्छा है। साथ ही साथ भुवनेश्वरन डेथ ओवर स्पेशलिस्ट, तीन से चार मैचेस खेले और लगभग तेरह चौदह विकेट निकाल दिए, एक मैच में सिर्फ विकेटलेस रहे। तो ये फर्स्ट बॉलिंग में बेहतर चॉइस होंगे। बाकी अगर डिफरेंट आपको किसी को करना है तो आप वॉशिंगटन सुंदर को रख सकते हो, फर्स्ट बैट आती है या फर्स्ट बॉल आती है, दोनों कंडीशन में सुंदर अच्छा कर सकते हैं। इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर हैं, आईपीएल में भी अच्छा करते हैं। बाकी विजय शंकर को भी आपको कुछ टीम्स में रखना चाहिए, इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है, अभी तक फिफ्टी नहीं आई है, हो सकता है आज के मैच में फिफ्टी मार दें, लेकिन पूरा पूरा डाउट है क्योंकि पूरा सीजन ही ऐसा रहा है और कैरियर भी अगर आप देखो कि टीएनपीएल में उतना बेहतर नहीं करते हैं, तो इसलिए ग्रैंड लीग का मैं बोलूँगा स्मॉल लीग में आप ना करें तो बेहतर होगा। चलिए अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं लो सिलेक्शन बिग रिवॉर्ड वाले प्लेयर। जब भी मैंने यहाँ पे कोई प्लेयर बताया, तीन में से दो प्लेयर तो चलते हैं, तीन में से तीनों नहीं चलते भाई, ये तो ऑब्वियस सी बात है, तीन में से तीन ही चल जाएंगे तो फिर ये बहुत ही बड़ी बात हो जाएगी। बहुत रेयर होता है कि तीन में से तीन चल जाएं, लेकिन तीन में से दो जरूर चलते हुए नजर आते हैं। सबसे पहले एस अभिषेक, लो सिलेक्शन बहुत ही कम लोगों ने लिया है, चार पाँच परसेंट लोगों ने लिया है। लास्ट मैच में हमें विन कराया है। फर्स्ट बैट आती है तो ही रखना है, इसे फर्स्ट बैट में रखना है। और एक काम करूंगा, नेक्स्ट स्लाइड से मैं यहाँ पे आपको कंडीशन भी नोट कर दूंगा, यहाँ पे लिख ही दूंगा किस प्लेयर को आप किस कंडीशन में रख सकते हो, ठीक है। अगर, अगर आप ऐसा चाह रहे हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता देना। सुरेश लोकेश्वर बढ़िया प्लेयर, एक्सपीरियंस कम है, लास्ट के दो मैचेस अच्छा किया है। आज के मैच में तुषार रहेजा के साथ जाएंगे लोग, कुछ टीम्स में आप लोकेश्वर को रख लेना ग्रैंड लीग की टीम में, तुषार रहेजा को ड्रॉप करके लोकेश्वर को रख लेना ग्रैंड लीग की टीम में, ठीक है, स्मॉल लीग में नहीं। अजीत राम बढ़िया प्लेयर, बढ़िया बॉलर, और लास्ट के कुछ मैचेस में उतने विकेट्स नहीं मिले तो सिलेक्शन परसेंटेज कम हुआ है, बीस के आसपास हुआ है। आज के मैच में मैं समझ रहा हूँ कि फर्स्ट बॉल अगर आ जाती है तो दो से तीन विकेट भी ले जा सकते हैं। तो ये दोस्तों हमारे लो सिलेक्शन वाले प्लेयर्स हुए। बाकी अब हम दोस्तों टीम के बारे में बात करेंगे।
उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ कि यार ग्रैंड लीग की टीम्स मैं आपको बताऊंगा, और अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो और वीडियो पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब कर सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आए, मतलब एक्चुअल में पसंद आए कि हाँ नॉलेज आपका बढ़ रहा है और आपको कुछ सीखने को मिल रहा है, तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, जिससे हमारा थोड़ा मोटिवेशन बढ़ता रहे। तो चलिए अब हम देख लेते हैं टीम्स। दोस्तों dream11 की टीम देखेंगे, साथ ही साथ ग्रैंड लीग के जो मैंने कॉम्बिनेशंस क्रिएट किए उनके बारे में भी हम बात करेंगे। उसके पहले अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल पर नहीं आए तो आप टेलीग्राम पे आ सकते हैं। फाइनल टीम आपको यहाँ पे मिल जाती है, ये देख सकते हैं लास्ट जो मैच था श्रीलंका और न्यूजीलैंड का, इसकी फाइनल टीम भी आप मैंने आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दी थी। तो टेलीग्राम चैनल थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको ज्वाइन करना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। बाकी फर्स्ट कमेंट में भी आपको लिंक मिलेगी CricBrain Telegram नाम से, उस पर टैप करना तो सीधा आप टेलीग्राम चैनल पर पहुँच सकते हो। देख लो यार, छोटा सा चैनल है, ज़्यादा बड़ा चैनल नहीं है, लेकिन विनिंग्स बड़ी है, विनिंग्स बड़ी है। और टीएनपीएल तो बहुत ही कमाल का जा रहा है। टीएनपीएल में अगर मैं आपको बताऊं, अगर मैं अंदाज लगा रहा हूं कि अगर 20 मैचेस हुए हैं, हो सकता है ज़्यादा कम हो गए हों, तो 20 में से 15 से 16 मैचेस में क्लीन स्वीप किया है, 3 से 4 मैचेस में लॉस भी हुआ है, लेकिन 15 से 16 मैचेस में प्रॉफिट हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कितना बढ़िया हमारा प्रॉफिट होगा। तो लगातार काफ़ी अच्छा विनिंग्स हो रही है टीएनपीएल के अंदर, साथ ही साथ वुमेन मैचेस में भी हम काफ़ी बढ़िया कर रहे हैं। तो आप टेलीग्राम चैनल पे आ सकते हैं, फाइनल टीम आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और अगर ग्रैंड लीग की टीम भी आपको चाहिए टेलीग्राम पे तो आप कॉमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। बाकी काफ़ी सारे मेरे दोस्त पूछते हैं कि सर आप किस ऐप में खेलते हो, कई बार हमारा लॉस हो जाता है और आप फिर भी प्रॉफिट कर जाते हो। तो यार मैं कुबेरा में खेलता हूँ। क्यों खेलता हूँ? 3 बैट्समैन 3 बॉलर्स लेने कंपलसरी है, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन, यहाँ पे हमें ओपोनेंट्स को ईजिली हरा देते हैं। क्यों हरा देते हैं भाई? कंपटीशन कम देखने को मिलता है। और चौथा भाई डुओ भी खेलता हूँ मैं, डुओ में सिर्फ एक प्लेयर चूज़ करना होता है और उसी से हम सारा अमाउंट विन कर जाते हैं। तो इतने सारे फीचर्स जब एक ऐप के अंदर मिल रहे हैं तो मैं कोई दूसरे ऐप के अंदर क्यों खेलूँगा। और दूसरी बात भाई, विड्रॉल की आज तक प्रॉब्लम नहीं आई है, कॉन्टेस्ट जल्दी फिल हो जाते हैं, सेम ओपोनेंट के चांसेस थोड़े से कम होते हैं। तो इतने सारे फीचर्स मुझे कुबेरा के अंदर मिलते हैं, इसलिए मैं कुबेरा पे खेलता हूँ। अगर आपको भी कुबेरा पे खेलना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दी है, उससे डाउनलोड करके आप भी कुबेरा पे खेल सकते हो। बाकी ऐप्स में लॉस कराने से अच्छा यार नए ऐप में ट्राई कर लो, जहाँ पे गारंटी मैं दे रहा हूँ, गारंटी इन द सेंस अगर आपको विड्रॉल की प्रॉब्लम आती है या कोई भी इशू आता है तो आप कमेंट में लिख देना, मैं आपका इशू सॉल्व करा दूंगा। मेरी टीम से बात होती है कुबेरा वाली, तो वो इशू सॉल्व कर देते हैं फटाफट, अगर मुझे भी कोई इशू होता है, अगर आपको भी कोई इशू होता है तो। चलिए सीधा हम टीम के बारे में बात करते हैं। एक स्मॉली की टीम मैंने बना के रखी है और स्मॉली की टीम की बात करें तो विकेट कीपिंग सेक्शन से फिलहाल मैं रहेजा के साथ जा रहा हूँ। लोकेश्वर भी ठीक ठाक चॉइस होंगे, अगर आपको रखना है तो लोकेश्वर के साथ भी आप जा सकते हो। फिलहाल रहेजा है। बैटिंग सेक्शन से बात करें, निशांत मेरी टीम में रहेंगे और राधा कृष्णन मेरी टीम में रहेंगे। और आपको कैसे रखना है, बाकी किसी ऐप में खेल रहे हो तो दो चॉइसेस बन रही है। अनिरुद्ध को रख सकते हो, फर्स्ट बैट अगर आती है आईटीटी की, और फर्स्ट बैट अगर आती है एसएमपी की तो फिर आप अभिषेक को रख सकते हैं। फिलहाल dream11 में तो मेरी टीम में ये दोनों नहीं है क्योंकि कंपलसरी नहीं है 3 बैट्समैन लेना। ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें, विजय शंकर टीम में, सुंदर टीम में, आर साई किशोर टीम में, और एस सिंह भी मेरी टीम में रहने वाले हैं, और साथ ही साथ मेरी टीम में भुवनेश्वरन भी रहने वाले हैं। अगर यहाँ से दोस्तों हम बात करें जो ऑलराउंडर नहीं है, ऑलराउंडर नहीं है मतलब जिसको बॉलिंग बहुत कम मिलती है, तो वो विजय शंकर है।
तो अगर बहुत बड़ा रिस्क लेना चाह रहे हो, बाकी ऐप्स में खेलते हो, चार प्लेयर्स को ले सकते हो, तो फिर आप विजय शंकर को ड्रॉप कर सकते हो। अगर इनमें से देखें ना, सबसे कम मौका विजय शंकर के पास है, क्योंकि बैटिंग से सिर्फ मौका है, बैटिंग से उतना ज़्यादा बेहतर फॉर्म चल भी नहीं रहा है। अगर विजय शंकर को नहीं करना है, आपको विजय शंकर ज़्यादा बड़ा रिस्क लग रहा है, तो फिर एस सिंह को कर सकते हो। अगर फर्स्ट बॉल नहीं आती है तो, फर्स्ट बॉल नहीं आ रही है SMP की, तो आप एस सिंह को ड्रॉप करके बाकी चार के साथ जा सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन में बात करें, मुरुगन अश्विन टीम में है, जी सिंह टीम में है और साथ ही साथ अजीत राम टीम में। बाकी बॉलिंग सेक्शन से मैं थोड़ा सा चेंजेस कर सकता हूँ। अगर फर्स्ट बॉल आती है SMP के तो फिर मैं अजय कृष्णा को टीम में रखना चाहूँगा, और अगर फर्स्ट बॉल आती है ITT की तो फिर मैं अजीत राम के साथ जाऊँगा। और भी क्या चॉइसेस बन रही हैं, सरावनन भी एक ठीक चॉइस है, लेकिन लास्ट मैच में अच्छा नहीं किया है और आज के मैच में अब देख रहे हैं मैं किसको ड्रॉप करूँ। आप ये भी समझ सकते हैं हम किसी को ड्रॉप नहीं कर पा रहे हैं। ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में थोड़ा सा ना जाओ तो ज़्यादा बेहतर होगा। चलिए इस तरीके की कुछ टीम हो रही है। आर साई किशोर को कैप्टन किया है, सुंदर को वाइस कैप्टन किया है, दोनों बेस्ट चॉइस हैं। कुछ लोग विजय शंकर के साथ जा रहे हैं, कुछ लोग भुवनेश्वरन के साथ भी जा रहे हैं। भुवनेश्वरन के साथ मैं सिर्फ तब जाऊंगा जब फर्स्ट बॉल आ रही है ITT की, तो अदरवाइज मैं सुंदर के साथ ही जाना प्रेफर करूंगा, बेहतर बैट्समैन है, बेहतर प्लेयर है। चलिए नेक्स्ट टीम देखते हैं। अगर SMP फर्स्ट बॉल करती है तो हमें क्या करना है। SMP अगर फर्स्ट बॉल करती है तो फिर मैंने आर साई किशोर के साथ जी सिंह को वाइस कैप्टन कर लिया है, और जी सिंह का फॉर्म भी अच्छा चल रहा है और खासकर फर्स्ट इनिंग में डेथ ओवर्स डालेंगे तो हो सकता है दो से तीन विकेट ले जाएं। तो ये टीम उस कंडीशन में ट्राई करेगी, SMP फर्स्ट बॉल करती है तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। नेक्स्ट टीम अगर हम देखें, SMP फिर से first ball, SMP first ball, इसका मतलब सुंदर बैटिंग से थोड़ा बेहतर कर सकते हैं, और यहाँ पे फिर आप आर साई किशोर को वाइस कैप्टन कर सकते हो। SMP के ज़्यादा बॉलर्स मैंने अपनी टीम में ले लिए। जिस टीम की फर्स्ट बॉल आ रही है उससे थोड़ा सा प्रेफरेंस देना ज़्यादा बॉलर्स को, दोनों ही टीम बढ़िया बढ़िया टीम है, जिसकी फर्स्ट बॉल आ रही है थोड़े से ज़्यादा बॉलर्स आप रख सकते हैं। अगर फर्स्ट बॉल आ जाती है ITT की, तो ITT की आ रही है तो भाई आर साई किशोर को कैप्टन किया है, भुवनेश्वरन को वाइस कैप्टन किया है। बाकी फिर मैंने ITT के चार बॉलर्स अपनी टीम में लिए हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप सेकंड इनिंग के बॉलर को इग्नोर ही कर दो। भाई सेकंड इनिंग में भी इग्नोर मत करना, क्योंकि सेकंड इनिंग में भी विकेट्स यहाँ पे गिर रहे हैं। नेक्स्ट टीम बात करें, अजीत राम को वाइस कैप्टन किया है और टी नाग को भी मैंने अपनी टीम में ले लिया है। फर्स्ट बॉल अगर आती है ITT की तो फिर मैं टी नाग को भी टीम में मैनेज करना चाहूँगा, बढ़िया प्लेयर है, लास्ट मैच में हमें विन कराया, दो विकेट निकाले, फिर से कुछ ना कुछ कमाल करके दे सकते हैं। तो इस तरीके की कुछ हमारी ग्रैंड लीग की टीम्स हो रही हैं। बाकी I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, और कुछ भी अगर नहीं समझ आया तो कमेंट्स में आप लिख सकते हो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल पे आप आ जाना, फाइनल टीम और जो भी अपडेट्स होगा वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अपनी टीम लगाना चाहते हो तो बिल्कुल भाई अपना दिमाग लगाओगे तो थोड़ा और बेहतर होगा, आपके पास नॉलेज अब आ ही गया है। बाकी अगर सेम टीम से के साथ जाना चाह रहे हो तो टेलीग्राम पे आपको सेम टीम भी मिल जाएगी, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। बाकी वीडियो में अगर कुछ भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल पे अगर पहली बार आए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। कोई भी शिकायत हो, कोई भी सजेशन हो, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and thank you so much.